हेलो एवरीवन, मैं हूं मोनिका और स्वागत है Ramona Kitchen में। गर्मियां बहुत तेज़ हो चुकी हैं, बहुत ही मन करता है कि ठंडा ठंडा कुछ खाया जाए और जो कि जल्दी से बन जाए और मज़ा भी आ जाए। तो इसी के लिए मैं आज लाई हूँ आपके लिए Mango Falooda की रेसिपी, जो कि बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं कितना यम्मी और टेस्टी लग रहा है, बहुत ही ठंडा ठंडा और मन को सुकून देता है इस गर्मी में। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की रेसिपी को। यह है प्रीमिक्स falooda की रेसिपी, जो कि आप 10 मिनट में बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक लीटर दूध ले लिया है, जिसको हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। लेकिन इससे पहले हम इसके अंदर डाल देंगे एक गिलास पानी। दूध आप कोई भी ले सकते हैं जो भी आपके घर में अवेलेबल है। मैंने यहाँ पर कच्चा दूध लिया है। अगर आपके पास बॉइल्ड दूध है तो आप उसमें एक गिलास पानी डालकर उसे अच्छे से बॉईल कर लीजिए तीन से चार मिनट के लिए। तो हमें इसमें बॉईल आने देना है और बॉईल आने के बाद में हम इसे एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया है और अब हम इसमें डाल देंगे हमारा जो रेडीमेड falooda मिक्स आता है। मैंने यहाँ पर मैंगो फ्लेवर का लिया है, इसमें बहुत फ्लेवर्ड आते हैं तो आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर Mango Falooda मिक्स है वो ऐड कर दिया है। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर जो सब्ज़ा और ड्राई फ्रूट्स भी है और सेवइयाँ भी है। तो इसे हम बहुत ही आसानी से बहुत ही जल्दी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो अब हम इसको दूध के अंदर डाल देंगे। तो हमें इसे इसी तरह से ड्राई ही डालना है। तो ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आप देख सकते हैं इसका कलर है बिल्कुल मैंगो के जैसा आ गया है और इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा है। तो हमें इसमें और कुछ भी नहीं मिलाना है। अब हमें मीडियम फ्लेम पे इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए पका लेना है। जब ये गाढ़ा हो जाएगा तो इसे हम फ्रिज में रख देंगे और फिर इसका यूज़ करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये धीरे धीरे है वो गाढ़ा हो रहा है और इसे कोई भी बच्चे भी बना सकते हैं, इतना ये जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। तो मैंने ये फ़र्स्ट टाइम बनाया है, लेकिन ये बहुत ही टेस्टी है, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल गाढ़ा हो गया है। गर्मी इतनी हो चुकी है कि दोपहर हो या रात हो, सभी को ठंडा ठंडा कुछ खाने का मन करता है। तो आप इसे इस तरह से बनाकर रख देंगे तो बच्चे और बड़े सभी इंजॉय करेंगे और आपको भी अच्छा लगेगा। इसके अंदर जो सेवइयाँ हैं उसे हमने चेक कर लिया है, वो अच्छे से कुक हो चुकी है। तो अब हमें सिर्फ पाँच मिनट के लिए इसे और पकाना है और अब हम इसको ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद में हम इसे रख देंगे फ्रिज में। तो मैंने इसको बनाया था मॉर्निंग में और मॉर्निंग से मैंने यहाँ पर इसको नाइट में सभी को सर्व किया था और सभी ने बहुत ही अच्छे से एंजॉय किया था। और आप भी इसे इस तरह से बनाकर रख सकते हैं। आप चाहें तो इसको रात को बनाकर सुबह एंजॉय कर सकते हैं, आफ्टरनून में कर सकते हैं। तो मैंने इसे बाज़ार जैसा लुक देने के लिए जो डिस्पोज़ल ग्लास आते हैं उसमें सर्व किया था और ऊपर से हमने इसके अंदर ऐड कर दिया था मैंगो की कुछ पीसेस जो कि बहुत ही अच्छे लगेंगे। और यहाँ पर मैं ड्राई फ्रूट से इसको डेकोरेट कर रही हूँ। आप चाहें तो इसमें और भी अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ इसमें बादाम डाले हैं, आप चाहें तो इसमें टूटी फ्रूटी भी डाल सकते हैं। तो आप ये ग्लास एंजॉय कीजिए, बहुत ही टेस्टी और यमी बना है। अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और इस भयंकर गर्मी में ये एक ग्लास ठंडा ठंडा बहुत ही सुकून देगा आपको। तो मिलते हैं हम और अगली नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.